हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की बड़ी खबर, सीएम नीतीश का निर्देश, इंजीनियरिंग व पॉलिटेक्निक छात्रों को बेहतर जगह प्लेसमेंट कराएं। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को निबंधन एवं उत्पाद विभाग समेत कई विभागों की समीक्षा की। इस दौरान सीएम नीतीश ने पदाधिकारियों को कई महत्वपूर्ण निर्देश भी दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि बिहार के तकनीकी संस्थानों में उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षा छात्रों को मिले, यह सुनिश्चित करें। इंजीनियरिंग व पॉलिटेक्निक के छात्रों का बेहतर जगह पर प्लेसमेंट कराएं। अगली बड़ी खबर, कन्हैया कुमार ने मंत्री अशोक चौधरी से की मुलाकात, सियासी अटकलें तेज। जी हां, जेएनयू के पूर्व अध्यक्ष और सीपीआई नेता कन्हैया कुमार ने मंत्री अशोक चौधरी से उनके आवास पर मुलाकात की है। हालांकि इस मुलाकात को औपचारिक बताया जा रहा, लेकिन दूसरी तरफ बिहार के सियासी गलियारे में हलचल तेज हो गई है। गौरतलब है कि हाल के समय में विधानसभा चुनाव के परिणाम के बाद नीतीश कुमार ने मंच से कहा था कि जॉर्ज साहब और सीपीआई के रिश्ते बेहद करीब के हैं। वहीं दूसरी तरफ बिहार में जो तोड़ जोड़ की राजनीति चल रही है, बात बीएसपी विधायक जमा खान या निर्दलीय विधायक सुमित सिंह की अगर की जाए तो दोनों नीतीश कुमार के साथ आकर मंत्रिमंडल में शामिल हो चुके हैं। उसी तरह अब कन्हैया कुमार से अशोक चौधरी के इस मुलाकात के बाद ऐसा लग रहा है कि जनता दल यूनाइटेड सीपीआई के विधायकों को साथ लाकर अपने कनूबे को मजबूत करना चाहती है। मां सरस्वती की पूजा आज, बाजारों में बड़ी चहल पहल। जी हां, हर साल की भांति मां सरस्वती पूजन उत्सव मंगलवार यानी आज मनाया जाएगा। खासकर शिक्षण संस्थानों में वृहत रूप से मनाए जाने वाले सरस्वती पूजन उत्सव को लेकर बाजारों में चहल पहल है। हालांकि कोविड प्रोटोकॉल के कारण जारी प्रशासनिक विविध आदेशों के परिणाम स्वरूप कम लोगों की उपस्थिति में बिना डीजे व सांस्कृतिक कार्यक्रम के ही पूजा करने को कहा गया है। इसीलिए इस वर्ष सादगीपूर्ण तरीके से ही विद्या की अधिष्ठात्री मां सरस्वती की पूजा की जाएगी। वहीं बसंत के आगमन के कारण बड़ी संख्या में श्रद्धालु गंगा स्नान व बाबा भोले को जलाभिषेक व गुलाल समर्पित कर फागुआ का भी शुभारंभ करते हैं। पंडितों की माने तो मां सरस्वती पूजा का शुभ मुहूर्त सूर्योदय के बाद से दोपहर से पूर्व यानी पूर्वाह्न काल तक है। मां सरस्वती हमेशा हमारे ऊपर आशीर्वाद बनाए रखे, इसीलिए आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में जय मां सरस्वती जरूर लिखें।
बिहार के सरकारी स्कूलों के बच्चे बिना परीक्षा ही अगले क्लास में होंगे प्रमोट, तीन माह तक पढ़ेंगे पिछली कक्षा का पाठ। जी हां, बिहार के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले करीब डेढ़ करोड़ से ज्यादा बच्चे इस साल भी बिना वार्षिक परीक्षा के अगले क्लास में प्रमोट किए जाएंगे। कोरोना संकट के कारण स्कूल बंदी और बच्चों के करियर को देखते हुए शिक्षा विभाग ने लगभग मन बना लिया है। इसके साथ ही विभाग ने एक और अहम फैसला किया है, वो है कैचअप कोर्स, यानी कि अप्रैल में शुरू होने वाले नए सत्र में सरकारी स्कूलों के बच्चे तीन माह तक पिछली कक्षा के ही पाठ पढ़ेंगे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने कहा है कि व्यवस्था सरकारी स्कूलों में ही पहली से लेकर दसवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों के लिए लागू होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में सत्रह से मैट्रिक परीक्षा, सत्रह लाख परीक्षार्थी होंगे शामिल, जाने अहम निर्देश। जी हां, बिहार बोर्ड की मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2021 बुधवार यानी 17 फरवरी से शुरू होगी। परीक्षा को लेकर सभी केंद्रों पर तैयारी कर ली गई है। 24 फरवरी तक चलने वाली मैट्रिक परीक्षा में सोलह लाख चौरासी हजार चार सौ छियासठ परीक्षार्थी शामिल होंगे। सबसे ज्यादा गया, सारण, पूर्वी चंपारण और पटना जिले से परीक्षार्थी शामिल होंगे। गया से तिरासी हजार तीन सौ इकहत्तर, सारण से इक्यासी हजार एक सौ पचपन, पूर्वी चंपारण से अठहत्तर हजार दो सौ सोलह और पटना से तिहत्तर हजार तीस परीक्षार्थी शामिल होंगे। इस बार 2020 की तुलना में एक लाख से अधिक परीक्षार्थी शामिल होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परीक्षार्थी अपने छह तरह के प्रमाण पत्र लाकर प्रवेश कर पाएंगे। आधार नंबर के अलावा voter ID card, driving licence, PAN card, passport या फोटो युक्त बैंक पासबुक से भी किसी एक को दिखाकर आप परीक्षा केंद्र पर प्रवेश कर पाएंगे। ज्ञात हो कि हर साल कई परीक्षार्थी प्रवेश पत्र में फोटो की गड़बड़ी हो जाती है, इससे छात्र को परीक्षा देने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। इसीलिए बोर्ड द्वारा यह इंतजाम किया गया है। छात्रों को सही फोटो का सत्यापन स्कूल प्राचार्य से अभिप्रमाणित कराना होगा। अगली बड़ी खबर, मैट्रिक परीक्षा के ठीक बाद होगी नौवीं की परीक्षा, इंटर व मैट्रिक परीक्षा के तर्ज पर होगा एग्जाम। जी हां, मैट्रिक परीक्षा के समापन के तुरंत बाद स्कूलों में नौवीं कक्षा की परीक्षा संचालित की जाएगी। इंटर व मैट्रिक की परीक्षा के तर्ज पर परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा की तैयारी को लेकर डीईओ संजय कुमार की अध्यक्षता में रविवार को जिला भर के बीओ के साथ बैठक हुई है। डीईओ ने बताया कि नौवीं के भी परीक्षा कदाचार मुक्त व शांतिपूर्ण संपन्न कराने के लिए बीईओ को दिशा निर्देश दिया गया है। मैट्रिक परीक्षा संपन्न होने के बाद नौवीं कक्षा की परीक्षा के लिए तिथि घोषित कर दी जाएगी। मौके पर जिला भर के बीईओ मौजूद रहे।
बिहार के सभी सरकारी एवं गैर सरकारी कॉलेजों में होगी एक समान फीस, दो कॉलेजों से मांगा गया फीस स्ट्रक्चर। जी हां, बिहार के सभी सरकारी एवं गैर सरकारी कॉलेजों में आरक्षित वर्ग की छात्राएं निःशुल्क पढ़ रही है। इसकी फीस राज्य सरकार को देनी होती है। इस संदर्भ में वर्तमान हालात यह है कि पटना विश्वविद्यालय को छोड़ दे तो किसी भी विश्वविद्यालय में संबंधित कॉलेज की फीस प्रतिपूर्ति नहीं की जा सकी है। आरक्षित वर्ग की लड़कियों को निःशुल्क पढ़ने की योजना को यह छठवां साल चल रहा है। फिलहाल शिक्षा विभाग ने प्रत्येक विश्वविद्यालय एवं उनके संबंधित कॉलेजों का फीस स्ट्रक्चर मांगा है ताकि फीस को तार्किक एवं एक मानक पर दिया जा सके। दरअसल शिक्षा विभाग चाहता है कि प्रत्येक विश्वविद्यालय का संकाय वाइज फीस स्ट्रक्चर एक समान किया जाना चाहिए। विश्वविद्यालय से रिपोर्ट आने के बाद इस दिशा में शिक्षा विभाग जरूरी कदम उठाएगा। आम आदमी को फिर लगा बड़ा झटका, महंगा हुआ एलपीजी सिलेंडर। बीते दिनों महंगाई की दर में काफी ज्यादा इजाफा हुआ है। वहीं घरेलू गैस के दाम में भी वृद्धि होने से आम आदमी को बड़ा झटका लगा है। ऑयल कंपनियों ने एक बार फिर एलपीजी सिलेंडर के दामों में बढ़ोतरी की है। सार्वजनिक क्षेत्र की तेल कंपनियों ने सोमवार से सब्सिडी वाले रसोई गैस सिलेंडर की कीमत पचास रुपये बढ़ा दी है। ऐसे में पटना में चौदह दशमलव दो किलोग्राम घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत अब आठ सौ सड़सठ दशमलव पचास पैसे हो गई है। पहले इसकी कीमत आठ सौ सत्रह रुपये पचास पैसे थी। वहीं 19 किलोग्राम व्यावसायिक गैस सिलेंडर के दाम में नौ दशमलव पचास रुपये की कमी की गई है। पहले इसकी कीमत सत्रह सौ सत्ताईस रुपये थी, जो अब घटकर सत्रह सौ सत्रह रुपये पचास पैसे हो गई है। तेजस्वी ने बीएसएससी इंटर स्तरीय परीक्षा पर सरकार को घेरा, कहा सात साल बाद भी नहीं जारी हुआ रिजल्ट। बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने नोटिस जारी करते हुए जानकारी दी है कि इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा का परिणाम 25 फरवरी तक आने की संभावना है। बीएसएससी के इस नोटिस को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सरकार पर हमला बोला है। तेजस्वी यादव ने इस परीक्षा में सात साल लेट होने का मामला उठाते हुए ट्वीट करके लिखा है कि बिहार की सुशासनिक दुर्गति और बेरोजगारों की बेबसी देखिए। 2014 में बीएसएससी द्वारा आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा का परिणाम सात वर्ष बाद भी प्रकाशित किए जाने की अभी संभावना ही जताई जा रही है। कितने अभ्यर्थियों की आयु सीमा और जीवन का बहुमूल्य समय निकल चुका है, लेकिन अनुकंपाई सीएम को कौन समझाए। तेजस्वी यादव के इस ट्वीट के बाद इसे तेजी से शेयर किया जा रहा है। बिहार सरकार दलितों को सब्सिडी पर देगी तीन दशमलव नौ हजार क्विंटल धान का बीज। जी हाँ, सरकार ने दलित वर्ग के किसानों को सब्सिडी पर धान का बीज उपलब्ध कराने के लिए एक दशमलव छब्बीस करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। विभिन्न योजनाओं के तहत इस वर्ग के किसानों को तीन दशमलव नौ हजार क्विंटल बीज उनचालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से उपलब्ध कराया जाएगा। दलितों को मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना में नब्बे फीसदी, मिनीकट योजना में अस्सी, एकीकृत बीज ग्राम योजना में पचास फीसदी अनुदान किया जा रहा है। राज्य में गुणवत्ता युक्त बीजों से उन्नत खेती दूर दराज के किसान भी कर सकेंगे। इसके लिए बीज वितरण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। इन योजनाओं पर अनुदान के लिए इस वित्तीय वर्ष में छिहत्तर करोड़ अठारह लाख पाँच हजार एक सौ छिहत्तर रुपये का बजट है। बिहार बना one nation one ration card अपनाने वाला देश का पहला राज्य। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को खाद्य अधिकारियों को दो टूक आदेश दिए कि समर्थन मूल्य पर दलहन खरीद सुनिश्चित करने के लिए जल्द से जल्द आवश्यक कदम उठाए जाए। साथ ही उन्होंने मक्का खरीदी की संभावनाएं तलाशने के लिए भी निर्देश दिया है। सीएम ने कहा कि इसके लिए जरूरी अध्ययन कराकर निर्णय लिया जाए। यह आदेश उन्होंने दोपहर में खाद्य विभाग की समीक्षा बैठक में दिए। बैठक में विभाग के सचिव विनय कुमार ने बताया कि Bihar one nation one card अपनाने वाला बिहार पहला राज्य बन गया। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि प्रदेश के बाहर रहने वाले Bihari one nation one card के जरिए अनाज उठा रहे हैं।
क्या है?
बताया कि विभाग ऐसे दिव्यांग या बुजुर्ग जो राशन खरीदी के लिए जन वितरण केंद्र तक नहीं आ सकते हैं, उन्हें पोस्ट मशीन के जरिए घर पर ही अनाज दिया जा रहा है। पटना में सफर करना हुआ महंगा, ऑटो के किराए में तीन रुपये तक की वृद्धि। जी हां, राजधानी पटना में ऑटो से सफर करना सोमवार से महंगा हो गया है। पेट्रोल और डीजल की कीमत में हो रही वृद्धि के मद्देनजर ऑटो के किराए में तीस प्रतिशत की वृद्धि की गई है। यानी कि अब ऑटो से पटना जंक्शन से गांधी मैदान जाने में दस रुपये के बदले तेरह रुपये देने होंगे। इससे यात्रियों को अपनी जेब ढीली करनी पड़ेगी। पटना सूरत के बीच सीधी विमान सेवा 22 फरवरी से अब ढाई घंटे में यात्रा होगी पूरी। जी हां, पटना से सूरत आने जाने वाले यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर है। सूरत पटना के बीच स्पाइस जेट की सीधी विमान सेवा 22 फरवरी से शुरू हो रही है। अब तक पटना से सूरत के लिए सीधी उड़ान नहीं होने से 9 से 10 घंटे तक का समय लग जाता था। नई सेवा शुरू होने से हवाई यात्री ढाई घंटे में यात्रा पूरी कर सकेंगे। साथ ही यात्रियों के लिए किराए में 25 से 50 प्रतिशत से अधिक की बचत होगी।
आपकी
जानकारी के लिए बता दें कि 22 फरवरी को फ्लाइट संख्या एस जी चार सौ बत्तीस दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट में उड़ान भरेगी और सूरत एयरपोर्ट पर दोपहर दो बजकर पचपन मिनट पर पहुंचेगी।
बड़ी खबर, सिपाही के 8,415 पदों के लिए 14 और 21 मार्च को होगी लिखित परीक्षा, 25 फरवरी से मिलेंगे प्रवेश पत्र। जी हाँ, central selection board of constable की ओर से बिहार पुलिस, सैन्य पुलिस, विशेषकृत इंडिया रिजर्व वाहिनी, बिहार राज्य औद्योगिक सुरक्षा वाहिनी में सिपाही के 8,415 पदों पर भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। लिखित परीक्षा 14 और 21 मार्च 2021 को दो शिफ्ट में होगी। पहले शिफ्ट की परीक्षा सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक होगी और दूसरे शिफ्ट की परीक्षा दोपहर 2 बजे से शाम 4 बजे तक होगी। सीएसबीएस की ऑफिशियल वेबसाइट C S B C dot Bihar dot N I C dot in पर जारी नोटिस के अनुसार लिखित परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों का प्रवेश पत्र 25 फरवरी से ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध रहेंगे। और अंत की बड़ी खबर, सीएम नीतीश का बड़ा फैसला, शराबी पुलिस वाले होंगे बर्खास्त, नशे की हालत में मिले तो उसी वक्त जाएगी नौकरी। जी हाँ, इस वक्त एक बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बड़ा फैसला किया है। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग की बैठक में सीएम ने निर्देश दिया है कि अगर कोई भी पुलिस वाला शराब पीते पकड़ा जाए तो उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करते हुए उसे तत्काल बर्खास्त कर दे।
आज।
इसके लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार का राजकीय पुष्प क्या है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।